असलाम अलेकूम आज हम बनाने वाले हैं रवा उपमा की रेसिपी जो क्या ब्रेक्फस्ट में बना सकते हो या फिर शाम के नास्टे में भी बना सकते हो सबसे पहले हम एक बड़े चमश तेल को गरम कर लेंगे उसमें राई थोड़ी सी हाफ टी स्पून और कड़ी पते एड़ करेंगे राई को हमें अच्छे से स्प्लाटर होने देना है अब हम इसमें एक बड़ी साइस की प्यास को कट करके एड़ कर देंगे और दो हरी मीची को बारिक बारिक कट करके दालना है इसको हम थोड़ा फ्राइ कर लेंगे प्यास को हमें हलका हलका सा सॉफ्ट होने तब फ्राइ करना है और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल बटन को जरूर दबाईए क्योंकि बैल बटन को दबाने से मैं जो भी नेक्स रेसिपे दालूँगी वो सबसे पहले आपको मिल पाएगी अब मैंने वन टीस्पून इसमें अद्रक लेसन का पेस्ट एट किया है अद्रक लेसन की कच्ची स्मयल को खतम होने तक भून लिया है अब इसमें थोड़े से मैंने सेंग एट किये है सेंग को हमें अच्छे से फ्राइ कर लेना है सेंग जब फ्राइ हो जाते न तो फूटने लगते हैं बीच में से तो आप समझ जाएं कि यह फ्राइ हो चुके है देखें सेंग हमारे अच्छे से ओईल में फ्राइ हो चुके है अब आम इसमें पाओ चमच हल्दी और वन टीस्पून नमक एड़ करेंगे इसको भी थोड़ा सा पका लेंगे अब आम इसमें रवा एड़ करेंगे आधा कप मैंने रवा लिया है बारीक वाली सूजी ली है इसको एड़ कर देंगे बारीक यह फि फोड़ी से मोटी जो जैसी भी सूजी है अपके पास तो आप दाल सकते हैं इसमें अब low flame रखना है और low flame पर हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे ठीक है भूनने से इसका टेस्ट जो है जादा अच्छा आता है तो हलका हलका सा लो फ्लेम पर हम इसको भूनते जाएंगे देखे भून लिया है अब हम इसमें पानी एट करेंगे तो जितना हमने रवा लिया है उसका डबल पानी एट करेंगे आदा कप मैंने रवा लिया है तो एक कप मैं इसमें पानी एट करूंगी गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और जिल्दी जिल्दी पानी दालते दालते ही हमें इसको मिक्स करते जाना है ठीक है, रुखना नहीं है वांने इसमें घाटी पड़ने लगेगी फटाफर इसको mix करते जाएंगे flame को low रखेंगे और इसको continue हमें थोड़ा-थोड़ा सा चलाते रहना है ताकि रवा हमारा जले ना बर्दन में जो है नीचे से लगे ना अब आप इसमें कटा हुआ हरा धन्या एट करेंगे और इसको भी mix कर देंगे अगर आप एक कप रवा ले रहे हो तो दो कप आपको इसमें पानी डालना है चाहे आप मीठा रवा बना रहे हो या फिर उपमा बना रहे हो आपको measurement यही रखना है तो देखे पानी सुक चुका है अब low flame पर ही हम इसको cover कर देंगे थोड़ा सा पांच मिनट के लिए दम दे देंगे देखे पांच मिनट इसको मैंने दम दिया है और हमारा उपमा जो है बनकर रेडी हो चुका है देख सकते हैं आप अच्छे से पक चुका है और खुशबय तो बहुत अच्छी आ रही है अब हम इसमें आधा लेमन जू सेट कर देंगे ठीक है आधा मैंने नीमबू ले लिया है इसके उपर डाल देंगे लास्ट में ही डालना है और या तो फिर आप अगर सर्फ कर रहे हैं प्लेट में तो उस वक भी डाल सकते हैं खाते टाइम नीमबू डालने से उसका टेस्ट वच्छाब बढ़ जाता है बहुत टेस्टी लगता ये खाने में और हैल्दी भी होता है बच्चे भी खा सकते हैं बड़े भी खा सकते हैं इसको तो देखे हमारा रवा उत्मा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है हमने इसको सर्फ पर लिया है डिश में बहुती टेस्टी और मज़ेदार ब्रेक्फस रेसिपी है यह आप इसको जरूर नास्टे में बना कर खाए या फिस शाम के नास्टे में बना कर खाए आपको जरूर पसंद आएगी रेसिपी तो फिर मैं मिलते रहूंगे आपसे इसी पनी रेसिपी सकत अला हाफिस